कि दोस्तों आपके माइंड में भी ऐसा चलता हो गाएं जिए कि आप यहां पे देख सकते हो हमारा फोन लोग है ठीक है तो हम अपना भिप 10 पैनल करते हैं ठीक है यहां पर हम जो है नेट बंद करें लेकिन आप नेट बंद नहीं है जलक आप अपना फोन लोक नहीं करेंगे ब्लूटून है और नहीं हो रहा है तो तो यह नहीं हो रहा है मुझे अपना phone unlock करना होगा यहां की मौईいる hot spot में on करना चाहता हूं लेकिन नहीं हो रहे मुझे फॉन अपना अलोग करना होता है ठीक है यह हमारा safety purpose को लेकर ठीक है यह only safety purpose को आप जो अपना phone कहीं भूल जाते हैं तो कोई ही आपका hotspot न ले ले जैसे फोन आपका लोक है तो वहां से होट्सपोर्ट ओन करेगा लेकिन होट्सपोर्ट यहां पर ओने होगा और साथ में आप यहां पर लेकिन फ्लैश यहां पर ओन हो जाएगी फ्लैश ओन ओफ यहां पर हो जाएगी फ्लाइट मोर नहीं लगेगा इंटरनेट बंद नहीं होगा तो यह चीज़े आप अलोक कैसे कर सकते हैं अपने लोक स्क्रिन पे ठीक है आज मैं उसी के बारे में आज बताने वाला हूँ मतलब कि सबी चीज़े आप यहां पर ओन कर सकते हैं ठीक है जैसे कि वाइफाई मियांसे में ओफ कर सकता हूँ यहीं से लोक लगे फोन पे ही जिसकी मेरा फोन लोक है मैं हर चीज यहां पर OPERATE कर सकता हूँ ठीक, कोई भी चीज होट स्पोर्ट भी ON कर सकता हूँ Bluetooth भी ON कर सकता हूँ Flight Mode भी यहां पर ON कर सकता हूँ तो यह हमारे डिवाइस की hidden setting है आपको कहां पे मिलेगी अब हम आज उसी के बारे में यहां पे बात करेंगे सुना मश्कार दोस्तों मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं RK News Tech Channel तो चलिए आते हैं आप में मुद्धे पे चलिए आप अपना फोन जो है वो अनलोक करना पड़ेगा आपने फोन अलोक यहां पे कर दिया यहां पे करने के बाद आप जाएंगे सेटिंग वाले ओप्शन में सेटिंग वाले ओप्शन में यहां पे चलेगे यहां पे जाने के बाद आप धिहां से देखना है अपने नीच्चे को स्कॉल करेंगे आपको बहुत साटिंग मिलेगी, screen lock type, आपको पता smart lock आगया, secure lock setting, ठीक है, तो आपने simply secure lock setting वाले option में यहाँ पर click करना है, यहाँ पर जाने के बाद आपका phone जो है, यहाँ पर pattern मांगएगा, जो आपने लगा के रखा हुआ है, मैं यहाँ इसे unlock करूँगा, यहाँ पर आपक incorrect attempt to unlock your phone, it will be reset to factory default setting and all data will be erased, including file and downloading app, ठीक है, समझ गया, मतलब की, अगर हम मैं इसे यहाँ से on कर देता हूँ, इससे क्योंगा, मानलों कि अगर 20 बार जो है, अगर कोई आपके pattern गलत डालता है, 20 बार बार अंगुठा लगा रहा है, 20 बार जो है, वो गलत attempt करेगा आपके phone में तो आपका phone जो है, समझ जाएगा कि मेरा phone जो है, चोरी हो चुका है, और आपके phone को खोलने की कोशिच की जा रही है, तो आपका phone automatically hard reset हो जाएगा, मतलब कि जो भी आपका personal data है, सब erase हो जाएगा आपके phone से, तो आप इस feature का use कर सकते हैं, अगर आप और security चाहते हैं, मैं इस option जो है, आपको यहाँ पर मिलेगा, इस setting में आने के बास, secure lock setting में, तो इसको हम यहाँ से off कर देंगे, शलिए, आप phone को lock लगाते हैं, अब हम notification panel नीचे करते हैं, आप देखते हैं, यहाँ पर internet बंद हो गया, on हो गया, ठीक है, flight mode on हो गया, मतलब कि हर चीज यहाँ पर work कर इसको हम कर दें, hot spot भी हाँ पर हमारा on हो गया, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब कि आप यहाँ से आप हर चीज ऑपरेट कर सकते हैं, lock लगे होए phone में भी, तो यह security आप हटा सकते हैं, रखना चाहते हैं, तो आप इसे on भी रख सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, lock network and security, ठीक है, इसको आप लोग भी रख सकते हैं, security purpose को लेके, तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा, comment box पर comment कीजेगा, so bye bye, take it, जैहिन, बंदे मातरम